Alaikum dear class 6 students. I am teacher Waqar Yasin from UPS Tarkapora. प्यारे बच्चों, आज हम क्लास सिक्स का Geography का lesson Globe-Latitudes And Longitudes पढ़ने जा रहे हैं, कंटिन्यू करने जा रहे हैं और आज हम इसका आखिरी सब टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, स्टैंडर्ड टाइम। प्यारे बच्चों, स्टैंडर्ड टाइम क्या होता है और किस तरह से मेरिडियंस या लॉन्गिट्यूड्स जो हैं वो कैसे एक जगह का टाइम इफ़ेक्ट करते हैं, इसको मुतासर करते हैं और इसको फिक्स करने में हम मदद करते हैं, यही हम आज पढ़ने जा रहे हैं। लोकल टाइम जो है किसी भी जगह का, किसी भी प्लेस का, वो डिफ़र करता है क्योंकि हर जगह का जो मेरिडियन है वो डिफ़र करता है, यानी हर एक जगह अलग-अलग मेरिडियन पे लोकेटेड है। इसी वजह से हर एक जगह का टाइम जो है, लोकल टाइम जो है वो अलग-अलग हो सकता है। चलिए बच्चों, हम इसको एक फिगर से समझ लेते हैं। प्यारे बच्चों, ये हैं लॉन्गिट्यूड्स जो हमने ड्रॉ कर रखे हैं ग्लोब पर और ये इक्वल लेंथ के होते हैं, ये हमने पढ़ा। अब हम दो जगहें ले लेंगे, एक हमारी जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी का श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट ले लेते हैं जो 90 डिग्री ईस्ट में लोकेटेड है। मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, एग्जैक्ट लोकेशन नहीं है। एक जगह हम ले लेते हैं दिल्ली जो एक और यूनियन टेरिटरी है जो 90 डिग्री वेस्ट में, आप मान लीजिए थोड़ी देर के लिए है। अब हम ये जानते हैं ये जो लाइन जो यहाँ पर हमने ड्रॉ कर ली है, ये ग्लोब पे हमने ड्रॉ कर ली, ठीक, और ये प्राइम मेरिडियन कहलाता है जो ज़ीरो डिग्री लैटिट्यूड भी, ज़ीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड भी कहलाता है। और ये प्राइम मेरिडियन ग्रीनविच विलेज से पास होता है, ठीक है। और जो जगह ग्रीनविच के ईस्ट में होगी वो एक घंटा आगे होगी ग्रीनविच से, और जो जगह वेस्ट में होगी ग्रीनविच से वो एक घंटा पीछे होगी, ठीक है। इतना हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था। अब हम ये जानते हैं जो जगह ईस्ट में है प्राइम मेरिडियन से वो एक घंटा आगे है, तो इसका मतलब हुआ कि श्रीनगर एक घंटा आगे है ग्रीनविच से, यानी अगर दिन के 12 बज रहे हैं ग्रीनविच में तो श्रीनगर में कितने बज रहे होंगे, क्या टाइम होगा उस वक्त, यहाँ एक बज रहा होगा, वन पी एम, ठीक है। इसी तरह से जो अभी हमने दिल्ली की बात की वो 90 डिग्री वेस्ट में है, तो वहाँ पर कितना टाइम आ रहा होगा, वहाँ पर हम एक घंटा पीछे होंगे, यानी उस वक्त वहाँ पर 12 बजे अगर ग्रीनविच में बजे हैं टाइम है तो दिल्ली में उस वक्त टाइम होगा सुबह के 11 बज रहे होंगे।
ठीक है, ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा हमने क्यों यहाँ पे लिखा कि ग्रीनविच में अगर 12 बज रहे हैं तो दिल्ली जो है वहाँ 11 बज रहे होंगे और श्रीनगर में एक बज रहा होगा। ये टाइम डिफर क्यों कर रहा है? क्योंकि हर एक जगह दिल्ली, ग्रीनविच, श्रीनगर, ये अलग अलग लैंगिट्यूड्स पर हमने इनको दिखाया, जिस वजह से टाइम जो है हर एक जगह का अलग अलग बन रहा है। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे प्यारे बच्चों कि क्यों लैंगिट्यूड जो हैं इफ़ेक्ट करते हैं किसी भी जगह के टाइम को या स्टैंडर्ड टाइम को। अब हम आगे पढ़ते हैं। अब ये नेसेसरी बन जाता है, ज़रूरी बन जाता है कि हम अडॉप्ट करें लोकल टाइम या सेंट्रल मेरिडियन अपनी कंट्री के लिए, जो कि स्टैंडर्ड टाइम बन जाए पूरी कंट्री के लिए। अगर हम हम अपनी कंट्री इंडिया की बात करें तो हमारा जो सेंट्रल मेरिडियन है, जिसके हिसाब से हमने अपना स्टैंडर्ड टाइम सेट कर रखा है, वो लैंगिट्यूड के हिसाब से बनता है 82 डिग्री एंड 30 मिनट्स ईस्ट। इसको हम ट्रीट करते हैं as the standard meridian of our country, और इसी के हिसाब से हर जगह का टाइम जो है वो इक्वल रहता है, बराबर रहता है। मतलब कहने का है कि अगर सुबह के 10 बज रहे हैं इंडिया में, दिल्ली में, तो वही टाइम हमारी जो यूनियन टेरिटरी है जे एंड के, यहाँ पर भी वही टाइम होगा। इसी तरह से अगर राजस्थान में मान लीजिए वहाँ शाम के पाँच बज रहे हैं या छः बज रहे हैं, तो वही टाइम जो है किसी और जगह पर, जैसे कि हम मान लेते हैं चंडीगढ़ में भी वही टाइम होगा या हरियाणा में वही टाइम होगा, क्योंकि सबका जो टाइम है वो हमने सेट कर रखा है as per the longitude standard meridian 82 degree and 30 minutes east, ये हमने इसको सेट कर रखा है। इसी के हिसाब से पूरी इंडिया का कंट्री, इंडिया का टाइम जो है हर जगह का सेम रहेगा। तो लोकल टाइम जो है इस मेरिडियन पे जो हमने रखा हुआ है, जो लोकल टाइम रखा हुआ है इस मेरिडियन पे, वो जो है हम मान लेंगे कि वो स्टैंडर्ड टाइम है हमारी पूरी कंट्री के लिए। यानी जैसे मैंने अभी कहा कि अगर दिल्ली में सुबह के दस बज रहे होंगे तो हमारी यूनियन टेरिटरी जे एंड के में भी वही टाइम होगा, राजस्थान में भी वही टाइम होगा, पंजाब में वही टाइम होगा, चंडीगढ़ में वही टाइम होगा, हाँ इसी तरह से हरियाणा में वही टाइम होगा। तो हर जगह का टाइम जो है फिक्स हो गया है as per the central meridian और standard meridian, that is longitude 82 degree and 30 minutes east.
और ये जो टाइम हमने फिक्स कर लिया है इसको हम एक नाम से जानते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के नाम से हम इसे जानते हैं। उम्मीद है प्यारे बच्चों आपको ये लेसन, ये आज का टॉपिक पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। आगे हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक अल्लाह हाफिज़।